Very good morning to all and one. Welcome back again in my YouTube channel JD classes. एक बार फिर से आपका सबका स्वागत है। एज यूजुअल हमेशा की तरह फिर से मैं आपके लिए Biology का एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं एक स्पेशल टाइप की साइकिल, जिसको कि हम कहते क्या हैं, जिसे हम Menstrual Cycle कहते हैं। Menstrual cycle प्राइमेट मीन्स वो सब जो मंकी की फैमिली के मेंबर्स हैं, ठीक है, और ह्यूमंस में ये चलती है, जिसमें आउटफ्लो हर 28 डेज में बाहर आता है और यूट्रस के अंदर की वॉल ब्रेक होती है। तो आइए इस बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। और हाँ, स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड कराना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ नीचे जाइए, रेड बटन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, राइट। और आप NEET में और अपने CBSE board के कोर्स करिकुलम में अच्छे मार्क्स अटेन कर सकें और आप डॉक्टर बनने की राह में आसानी से चल सकें, right. That is my final motto. तो इसी स्पिरिट के साथ में स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Menstrual Cycle. Menstrual Cycle का जो टाइम स्पॉन होता है वो 28 डेज का होता है। हर 28 दिन में एक साइकिल चलती है, मतलब ओवरी रिलीज होती है और अगली साइकिल की प्रिपरेशन होती है, राइट। इसीलिए आप देख पा रहे हो ये फर्स्ट डे से स्टार्ट है, बीच में फिफ्थ डे है और ये 14 डे है। ये मैं यहाँ पर ये 28 डे लिख देता हूँ, ठीक है। This is 28 days. तो 28 दिन की एक Menstrual Cycle होती है। ये कैसे चलती है? अच्छा, ये साइकिल्स इस तरह की ही पैरेलली एक साइकिल बाकी बोवाइंस में और बाकी के वर्टिब्रेट्स में चलती है, उसको हम ऑस्ट्रस साइकिल बोलते हैं। ऑस्ट्रस साइकिल में किसी भी तरह का मेंस्ट्रुअल आउटफ्लो बाहर नहीं आता, वो मेंस्ट्रुअल जो भी आउटफ्लो होता है वो इंटरनली ही बॉडी में कंज्यूम हो जाता है, लेकिन Menstrual Cycle में ये आउटफ्लो बाहर की ओर आता है। देखिए, Menstrual Cycle चलती क्यों है? Menstrual Cycle का एक पर्पज ही होता है रिप्रोडक्शन करना। रिप्रोडक्शन की प्रोसेस में एग को रिलीज किया जाए और एग को रिलीज करने के बाद वो फर्टिलाइज हो और जाइगोट का फॉर्मेशन हो। अब देखिए क्या होता है कि Menstrual Cycle में दो चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। पहली चीज़ क्या कि हमारी यूट्रस इन्वॉल्व होती है और ओवरी इन्वॉल्व होती है। यूट्रस और ओवरी दोनों ही पार्टिसिपेट करती हैं। हम लास्ट की कुछ क्लासेस में, वीडियोस में पढ़ चुके हैं कि किस तरह से हमारे ह्यूमंस में फीमेल के अंदर सेक्स ऑर्गन्स होते हैं और वो कैसे फंक्शन करते हैं, Oogenesis क्या होती है। अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस वीडियो को क्लिक कीजिए, या आप डायरेक्टली मेरे चैनल में प्लेलिस्ट में जा करके ह्यूमन रिप्रोडक्शन को क्लिक करके उसके अंदर इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं जो आपके बेसिक्स क्लियर कर देंगे, राइट। तो देखिए, ये हमारी हो गई ओवरी और मैंने आपको एज यूजुअल बताया था ये फैलोपियन ट्यूब हो गई, ये कंप्लीटली पार्ट फैलोपियन वाला पार्ट होगा। फैलोपियन ट्यूब में मैंने आपको बताया था कि ये हमारी इन्फंडिबुलम होते हैं, ये आपकी ओवरी हो गई और ओवरी के साथ में ये यूट्रस हो गया और ये यूट्रस की ये सर्विक्स वाला पार्ट है, है ना। ये यूट्रस की वॉल्स हैं। यूट्रस में 3 वॉल्स पाई जाती हैं। इनमें सबसे अंदर वाली जो वॉल होती है वो कुछ वेवी नेचर की होती है जो कि बनती और बिगड़ती रहती है। ये सबसे अंदर वाली जो वॉल है, इस वॉल को हम कहते क्या हैं, इस वॉल को हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, राइट। एंडोमेट्रियम जो वॉल होती है, एंडोमेट्रियम। तो यहाँ पर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू मैंने ये वाला जो डायग्राम रिप्रेजेंट किया है, ये एंडोमेट्रियम का ही डायग्राम है, कैसे कैसे एंडोमेट्रियम बनती है और बिगड़ती है। At the end of menstrual cycle in general, अगर प्रेगनेंसी अचीव नहीं हुई, फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, तो एंडोमेट्रियम बिगड़ जाती है। तो हमेशा होता क्या है कि जब मेंस्ट्रुअल आउटफ्लो खत्म हो जाता है उसके बाद इस वॉल का बनना शुरू हो जाता है और अगर फर्टिलाइजेशन अचीव नहीं हुआ या प्रेगनेंसी अचीव नहीं हुई तो ये फिर से ब्रेक होकर के मेंस्ट्रुअल आउटफ्लो के फॉर्म में सर्विक्स के थ्रू यहां से बाहर आ जाती है, राइट। इसमें ब्लीडिंग भी होती है क्योंकि यहां पर ये इंटरनली कैपिलरीज का फॉर्मेशन हो जाता है, वो रप्चर हो जाती है। तो देखिए कैसे होता है। और ये जो ऊपर वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला पार्ट जो है, ये पार्ट किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये ओवरी के अंदर जो डेवलपमेंट हो रहा है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए, ये एक ऐसी प्रोसेस है जो कंप्लीटली हार्मोनल कंट्रोल्ड प्रोसेस है। होता यूं है कि सबसे पहले एंटीरियर पिट्यूटरी से, हमारी एंटीरियर पिट्यूटरी से फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज होता है। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का फंक्शन क्या होता है, ये सबसे पहला काम करती है कि प्राइमरी फॉलिकल का बनना स्टार्ट करती है। फॉलिकल्स वो कवरिंग है जिनके अंदर एग का प्रोडक्शन होता है, तो प्राइमरी फॉलिकल्स का बनना स्टार्ट करती है। फॉलिकल यहां पे डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है, इसको हम ग्रोथ ऑफ फॉलिकल बोलते हैं। दूसरा क्या करती है, it stimulate. अब यहां पर जो प्राइमरी फॉलिकल है इन्हीं को स्टिमुलेट करती है कि इनके अंदर से एस्ट्रोजन सिक्रीट होना स्टार्ट हो जाए। तो ये जो एस्ट्रोजन हार्मोन है ये कहां से रिलीज होता है, इनको हम प्राइमरी फॉलिकल्स बोलेंगे। प्राइमरी फॉलिकल से ही एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज होता है। अब आप देख पा रहे होंगे कि 1 to 5 day में डेवलपमेंट हुआ, नीचे यहां पर इस लेयर का भी डेवलपमेंट साथ में चलता जा रहा है। एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज हुआ, धीरे धीरे एस्ट्रोजन हार्मोन जैसे जैसे रिलीज होना स्टार्ट होगा, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन सप्रेस होने लगेगा। तो यहां पर एस्ट्रोजन का क्या फंक्शन होता है, एस्ट्रोजन रिलीज होने की वजह, एस्ट्रोजन रिलीज किसकी वजह से हुआ, एफएसएच की वजह से। एफएसएच मतलब फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये प्राइमरी फॉलिकल की ग्रोथ में हेल्प करता है और एस्ट्रोजन को रिलीज में। एस्ट्रोजन रिलीज होकर के आप क्या फंक्शन करेगा, सबसे पहला इसका फंक्शन होगा फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को सप्रेस करना। आप ग्राफ में देख पा रहे होंगे कि ये ऊपर की तरफ राइज कर रहा है, मतलब इसका सिक्रीशन बढ़ रहा है और जैसे जैसे इसका सिक्रीशन बढ़ रहा है एफएसएच का सिक्रीशन रिड्यूस होता जा रहा है। अब ये एक और फंक्शन करता है, एस्ट्रोजन रिलीज होने के बाद पहले एफएसएच को सप्रेस करता है, दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या करता है कि ये एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होने वाले ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, जिसको एलएच कहते हैं, उसको पुश करता है और उसको रिलीज करने के लिए एंटीरियर पिट्यूटरी से कहता है। एंटीरियर पिट्यूटरी क्या करती है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को रिलीज करती है। एलएच 14 डे पे अपने पीक पे होता है। जब ये 14 डे में अपने पीक पे होता है तो यहां पर ये फॉलिकल रप्चर हो जाती है और ओव्यूलेशन हो जाता है, एग बाहर की ओर आ जाता है, राइट। तो यहां पर अब ये एग बाहर की ओर निकल आया, इस प्रोसेस को हम लोग ओव्यूलेशन बोलते हैं। तो Menstrual Cycle की 14 डेज में एग बाहर रिलीज हो जाता है और इस प्रोसेस को आप ओव्यूलेशन कहते हैं, राइट। तो पहले वाली फेज में 1 to 5 day तक मेंस्ट्रुअल आउटफ्लो हो रहा होता है, उसके बाद ये जो प्रोसेस स्टार्ट होती है प्रोलिफरेशन की प्रोसेस, तो एफएसएच तब जब रिलीज होता है तो प्रोलिफरेशन की प्रोसेस स्टार्ट होती है। इसके बाद 14 डे में क्या हो जाता है आपका ओव्यूलेशन, ओवा निकल गया। इसके बाद जो बाकी का फॉलिकल का हिस्सा है ये कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाता है। अब ये क्या होता है, ये आपका जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन था इसी का फंक्शन था। ओव्यूलेशन होने के बाद इसको ये कॉन्ट्रैक्ट होकर के कॉर्पस ल्यूटियम के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, लाइट येलो कलर की। कॉर्पस ल्यूटियम अब सिक्रीशन का फंक्शन करती है, तो आगे वाली फेज जो है वो सिक्रीटरी फेज है, इसीलिए इसको हम सिक्रीटरी फेज बोलते हैं। अब कॉर्पस ल्यूटियम क्या करती है, कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्टेरोन को रिलीज करने का फंक्शन करती है। प्रोजेस्टेरोन रिलीज होता है। प्रोजेस्टेरोन क्या करता है, इंप्लांटेशन ऑफ ओवा। अगर फर्टिलाइजेशन हो गया है, ये ओव्यूलेशन होने के बाद ओवा यहां से निकलता है, रिलीज होने के बाद यहां से फैलोपियन ट्यूब के थ्रू आते हुए यहां पहुंच जाता है। अब क्या होता है, अगर फर्टिलाइजेशन हो गया, अगर यहां पर जाइगोट का फॉर्मेशन हो गया, एम्ब्रियो बनने लगा, तो अब इस फर्टिलाइज जाइगोट को इंप्लांट करने का जो काम करेगा ये प्रोजेस्टेरोन करेगा। तो प्रोजेस्टेरोन ओवा को इंप्लांट करता है और फाइनली ये एफएसएच को सप्रेस कर देता है, राइट। इन केस अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, तो जब फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन ना हो पाने की वजह से ये आपकी जो एंडोमेट्रियम वाली वॉल है ये ब्रेक होना स्टार्ट हो जाती है। ये एक टेम्परेरी वॉल है। ये वॉल एक न्यूट्रिटिव सेल्स की बनी हुई होती है जो लूज सेल्स की बनी हुई होती है और इसके नीचे बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज डेवलप हो जाती हैं। जब फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता, ओवा का इंप्लांटेशन नहीं हो पाता, इंप्लांटेशन ना हो पाने की वजह से ये वॉल ब्रेक होना स्टार्ट हो जाती है। वॉल में बहुत पतली पतली ब्लड कैपिलरीज पाई जाती हैं। ब्लड कैपिलरीज के रप्चर हो जाने की वजह से ब्लीडिंग स्टार्ट होती है और मेंस्ट्रुअल आउटफ्लो स्टार्ट हो जाता है। फर्स्ट डे से लेकर के फिफ्थ डे तक यहां पर ब्लीडिंग होती है। फिफ्थ डे खत्म हो जाने के बाद दोबारा से अगले साइकिल के लिए प्रिपरेशन होती है। अगले साइकिल के प्रिपरेशन के लिए आप ये एंडोमेट्रियम फिर से साथ में बनना स्टार्ट हो जाती है और एंडोमेट्रियम फुल्ली डेवलप हो जाती है। एंडोमेट्रियम बनती इसलिए है ताकि आने वाले एम्ब्रियो को डेवलप होने के लिए प्रॉपर तैयारी की जा सके। अब अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो यहां पर फर्टिलाइज हो जाने के बाद ये जो एंडोमेट्रियम है, एंडोमेट्रियम के अंदर एग चला जाता है और एंडोमेट्रियम अपने ऊपर एक कवरिंग बना लेती है। यहां पर एक पतली सी ऊपर कवरिंग बन जाती है और यहां पर जो आपको ब्लड कैपिलरीज दिखाई दे रही हैं, ये ब्लड कैपिलरी उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का फंक्शन करती है। और फाइनली फिर एम्ब्रियो और डेवलप होता है और एम्ब्रियो डेवलप होकर के प्लेसेंटा का फॉर्मेशन करता है, right. So this was all about the menstrual cycle. Hope आपको ये पिक्चर क्लियर हो गई होगी, राइट, क्योंकि मैंने यहां पर दोनों ही चीजें आपको रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है, यूट्रस में किस तरह से साइकिल चलती है और साथ में ओवरी में एग का फॉर्मेशन कैसे होता है, राइट। सो गाइस प्लीज अगर आपको अभी भी कोई डाउट है सो प्लीज मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आप क्वेश्चन लिखिए, मैं उसका आंसर डेफिनेटली दूंगा और आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। So thank you ladies and gentleman watching my own channel JD classes. आपका सबका हमेशा से मेरे चैनल में स्वागत रहा है। आप दूसरों तक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन को उन लोगों तक पहुंचाइए जिनको सच में इसकी जरूरत है, आवश्यकता है, राइट। और आपके सजेशंस हमेशा इनवाइटेड हैं, अगर कोई सजेशन है तो प्लीज आप दीजिए, I will try to implement it if possible, right. So thank you ladies and gentleman watching my own channel JD classes.